हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं ICICI Securities Ltd की। SHARE के बारे में आप सभी लोग जानते ही हैं, कंपनी करती क्या है, जैसे कि सिक्योरिटीज यहाँ पर है ही। तो यहाँ पर ये सारा का सारा ब्रोकिंग से related, okay, financial product, merchant banking, advisory service से रिलेटेड कंपनी काम करती हुई नजर आती है और काफी बेहतरीन और काफी बड़ी यहाँ पर कंपनी है। तो देखिए क्या है, डी मर्जर से रिलेटेड इस पर, सॉरी DELISTING से रिलेटेड इस कंपनी के यहाँ पर बातें चल रही है। अगर वो नहीं होता, ठीक है ना, मेरी बात को यहाँ पर समझिएगा, अगर नहीं होता तो ये SHARE एक माइलस्टोन यहाँ पर एक जर्नी तय कर सकता है, ठीक है, जिससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा, ठीक है, ताकि आपको सारी की सारी चीजें यहाँ पर समझ में आए। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। और चीज़ों को सीखना कैसे है, चीज़ों को सीखना है यहाँ पर वीडियोस को देख के। जब आप यहाँ पर वीडियोस को देखेंगे तो आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आएगी। एज वेल एज आप क्या कर सकते हैं, आप हमारे कोर्स को एनरोल कर सकते हैं double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये सारे के सारे आंसर्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे। SHARE क्यों भागते हैं, SHARE क्यों गिरते हैं, वो आइडिया लगेगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है। एक बार कोर्स किया तो एक साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, जैसे बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल यहाँ पर चीज़ें होती हुई नजर आएगी, ठीक है ना। तो इसलिए यहाँ पर लिखा है to earn more first learn more, है ना। तो पहले सीख लेंगे तो पैसा अपने आप धीरे धीरे अपने आप जब तीन चार साल पाँच साल अपने आप को दे देंगे ना STOCK MARKET में, तो आप एक ऐसी जर्नी में निकल जाएंगे जहाँ पर आपका आपके पीछे बहुत कुछ होगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं, और साथ में किसी को काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं ICICI Securities की। तो सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं, फिर और बीच-बीच में बातें चलती रहेगी और मैं आपको इस SHARE से रिलेटेड बताता रहूंगा। मार्केट कैप की बात करें तो यहाँ पर देखिए मिड कैप कंपनी है, तेईस सौ, तेईस हजार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, मिड कैप कंपनी है, सोलह का पीई है। अट-, अ, यहाँ पर इंडस्ट्री के पीई की बात करें बीस का है तो सस्ता नजर आता है, बट स्टिल पीई के बेस पे कभी काम नहीं करते। आरओसीई, आरओसीई की बात करें अठारह परसेंट है, आरओई की बात करें फोर्टी टू परसेंट का यहाँ पर आरओई है, जो कि काफी बेहतरीन नजर आता है, कोई प्लेजिंग नहीं है। थ्री नाइनटी थ्री का इंट्रेंसिक वैल्यू है, सात सौ इक्कीस पे SHARE चल रहा है, आठ सौ छियासठ का इसने फिफ्टी टू वीक हाई लगाया था। डिविडेंड कंपनी अच्छा खासा देती है। डेट की बात करें थ्री पॉइंट सेवन नाइन परसेंट का है। डेट को कैलकुलेट करना नहीं है क्योंकि कंपनी कहीं ना कहीं यहाँ पर हम बात करें, आ, यहाँ पर उसी चीज़ से रिलेटेड, यहाँ पर डेट से रिलेटेड भी कहीं ना कहीं काम करती हुई नजर आती है, मार्जिन देती हुई नजर आती है, ठीक है ना। तो इसे यहाँ पर कैलकुलेट करना नहीं है। सेल्स ग्रोथ अच्छी है और यहाँ पर ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन की बात करें लास्ट ईयर की, लास्ट क्वार्टर की, तो आपको पता चलेगा लगभग 100% के आसपास की है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर SHARE आया था, ओके, आने के बाद थोड़ा सा गिरावट हुई और उसके बाद लगातार SHARE भागा भी था, बट स्टिल एक आप देख पा रहे हो यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज में गिरावट तेज भाग भाग रहा है। ओके, कंसोलिडेशन फेज में इसका मतलब क्या है, ये क्यों भाग, SHARE भाग नहीं रहा है? बाकी दूसरे सिक्योरिटी SHARE देखोगे तो यहाँ पर 3 गुना 2 गुना इस तरीके से भागते हुए नजर आए हैं। तो इसके पीछे का रीजन है कि यहाँ पर कंपनी डी लिस्ट के लिए कोशिश कर रही है, ठीक है, और डी लिस्ट के लिए बहुत सारी कंडीशंस यहाँ पर मैटर करती है। और मेन कंडीशन क्या है उनमें से, मेन कंडीशन है कि प्रमोटर्स के पास लगभग लगभग 95% के यहाँ पर SHARE होने चाहिए और अभी प्रमोटर्स जो कि ICICI बैंक है, इनके पास केवल और केवल 75% के आसपास की ही यहाँ पर SHARE है, ज़्यादा है नहीं। मार्च का डेटा ये रहा। और एफ आईज और डी आईज यहाँ पर SHARE देने नहीं वाले, पब्लिक भी मेरे ख्याल से नहीं देने वाली, ठीक है, और जिन्हें देना था वो थोड़ा बहुत यहाँ पर दे चुके हैं। तो डी लिस्ट मेरे हिसाब से नहीं होने वाला, और अगर डी लिस्ट नहीं होता तो आप सभी के लिए पॉजिटिव न्यूज़ है। क्यों? क्योंकि यहाँ से SHARE एक माइलस्टोन तय कर सकता है, SHARE एक अच्छा खासा तेजी की तरफ यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो उसी चीज से रिलेटेड यहाँ पर मैं बातें करने वाला हूँ। तो पहले कंपनी के बारे में जान सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्वार्टरली रिजल्ट्स, कंपनी के रिजल्ट्स देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी जहां पर दिसंबर 2020 में 620 करोड़ की सेल्स थी, अभी दिसंबर 2023 में लगभग लगभग 1323 करोड़ की सेल्स है, लगभग लगभग डबल, मोर देन डबल यहाँ पर सेल होती नजर आ रही है। क्वार्टरली ईयरली बेस पे अच्छे खासी सेल्स है। Company highest ever operating profit, net profit, EPS as well as margin यहाँ पर दिखाती हुई नजर आ रही है। सब कुछ यहाँ पर अच्छा नजर आता है। ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा है, नेट प्रॉफिट कंपनी अच्छा खासा करती हुई नजर आ रही है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं, 3000 करोड़ के रिजर्व्स पहुंच गए हैं। इसका मतलब है आने वाले टाइम में बोनस भी मिलता हुआ नजर आ सकता है। बोरोइंग की बात करें, कंपनी की यहाँ पर बोरोइंग बढ़ती हुई नजर आ रही है। यहाँ वर्किंग प्रोग्रेस में 32 करोड़ रुपये है, इन्वेस्टमेंट यहाँ पर 10 करोड़ और कैश की बात करें तो 9000 करोड़ के आसपास का तो कैश पड़ा हुआ है। तो ये सब चीज क्या है, ये सब चीज एक अच्छी पॉजिटिविटी यहाँ पर शो करती हुई नजर आती है। एज वेल एज यहाँ पर देखेंगे तो प्रमोटर्स के 75%, एफ I D I यहाँ पर सारे के सारे यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग लेके बैठे हुए हैं। तो आपको यहाँ पर SHARE की तरफ ध्यान देना है, ठीक है। अच्छा खासा SHARE है। अगर ये SHARE अगर हम यहाँ पर देखें नहीं देता, ओके, DELISTING नहीं होता तो यहाँ पर ये SHARE अच्छा खासा मूवमेंट करता हुआ नजर आ सकता है। याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन इस बेस पे है नहीं। और यहाँ पर एक मीटिंग होने वाली है अप्रैल 2026 में, ठीक है, सॉरी 26 अप्रैल 2024 को, 26 तारीख को, जहाँ पर एक डिविडेंड देता हुआ ये SHARE नजर आ सकता है अगर कंपनी ने अलाउ किया। और डिविडेंड क्या देते हैं, यहाँ देखिए 12 रुपये, 9 रुपये, 9 रुपये, अच्छा खासा यहाँ पर डिविडेंड देते हुए नजर आते हैं। तो इस SHARE की तरफ आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं। अब बात करते हैं चार्ट की तरफ। चार्ट क्या कह रहा है उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा।
बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखने में फोकस करना है, वीडियोस को जाके यहाँ पर देखनी है, शेयर करना है दूसरों के साथ में, और इन नंबरों पे कांटेक्ट करके कोर्स कर सकते हो, साथ में काम कर सकते हो। एक बार और बात करने का कोई पैसा नहीं है, जान लीजिए आपका ही कहीं ना कहीं फायदा होता हुआ नजर आएगा। ICICI Securities की अगर हम बात करें तो देखिए अच्छा खासा यहाँ पर मूवमेंट आया है, ठीक है ना, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, शेयर डबल भी हुआ है, इसके बाद गिरावट भी होती हुई नजर आई है, ठीक है। और जो यहाँ पर मुझे दिखाई देता है वो एक अच्छी चीज़ है, अगर DELISTING नहीं होती तो ये SHARE कहीं ना कहीं 2000 से 3000 रुपये तक यहाँ पर जर्नी तय कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है और उस पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक कप विद हैंडल पैटर्न ये कह सकते हो या reverse head and shoulder pattern कह सकते हो, जो भी आपको कहना है, ठीक है ना, आप उस तरीके से इसे अनाउंस कर सकते हो, प्रोनाउंस कर सकते हो। और यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये कप है, ये हैंडल है और एक ये हैंडल है, और इसके बाद ये SHARE थोड़ा सा यहाँ पर कंसोलिडेशन फेज में जा सकता है और फिर इसके बाद ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। टारगेट की बात करें तो कितने टारगेट इसके हो सकते हैं, तो टारगेट की अगर हम यहाँ पर लेके चलते हैं तो लगभग लगभग ये SHARE आपको अच्छा खासा यहाँ पर RETURN देते हुए नजर आ सकता है। 1320 का यहाँ पर टारगेट आ रहा है, बट मुझे लगता है कि 1320 इनफ नहीं है, ये SHARE 2000 से 3000 की रेंज तक यहाँ पर होना चाहिए। DELISTING इसे होने खत्म होने दीजिए। क्यों कह रहा हूँ मैं इस DELISTING से रिलेटेड, तो यहाँ पर आप देखिए वेदांता है ना, वेदांता ने यहाँ पर क्या किया था, वेदांता ने यहाँ पर DELISTING लाया, लाया था, लगभग 55-56 रुपीज तक ये SHARE आता हुआ दिखाई दिया था, ठीक है। और उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पर ये SHARE DELISTING इसकी हुई नहीं थी, और DELISTING नहीं हुई थी तो ये SHARE कहाँ तक गया था, वही 50 60 और 100 रुपए वाला स्टॉक 430 रुपए तक यहाँ पर जाता हुआ दिखा, 4 गुना होता हुआ दिखाई दिया था। अगर मैं यहाँ पर आ, सेम बात करूँ तो सात यहाँ पर अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ और दो हजार रुपये तक, तीन, तीन हजार रुपये तक अगर 4 गुना होता है तो ये होता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ पर सब कुछ अच्छा नजर आता है, ठीक है, everything is doing well, company अच्छा खासा काम कर रही है ICICI Securities. और मुझे लगता है पर्सनली, देखिए DELISTING तो होने से रही, DELISTING यहाँ पर नहीं होगी, और DELISTING अगर नहीं होती तो SHARE यहाँ पर अच्छा खासा भागता हुआ नजर आ सकता है। तो इस SHARE की तरफ पर्सनली यहाँ पर ध्यान देना है। एक लेवल, जिस दिन ये SHARE इस पर्टिकुलर लेवल से 872 के लेवल से निकलेगा, अच्छा खासा भागता हुआ नजर आएगा। तो न्यूज़ पे यहाँ पर फोकस करना, यहाँ पर क्या न्यूज़ आ रही है उसके बेस पे यहाँ पर काम करोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये SHARE आ, अच्छा खासा मूवमेंट देता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो वीडियो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं। वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SUBSCRIBE करिएगा। काफी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग SHARE है, नजर में रखिएगा, वॉच लिस्ट में रखिएगा, और अपने बाइंग सेलिंग से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much, God bless.